नमस्कार मित्रों, Teachers Academy से मैं हूं ambrish shukla. मित्रों, UPTET में ओएमआर सीट पे जो त्रुटियां हुई हैं उससे बहुत सारे छात्र व्यथित हैं, परेशान हैं। वो अच्छे अंक प्राप्त करके भी तैयारी में अच्छे मन से नहीं जुट पा रहे हैं, जिसका सबसे बड़ा कारण है कि उनके दिमाग में ये संशय बना हुआ है कि उनकी ओएमआर चेक होगी कि नहीं। इस पूरी बातचीत के लिए मुझे जाना पड़ा आयोग PNP. कल भी गया था और आज भी गया, तो वहाँ पर मैंने दो चीज़ें ध्यान से देखी। एक तो कि ओएमआर पे किस प्रकार से आपकी कॉपियाँ चेक होती हैं, दूसरी चीज़ें ये कि किस प्रकार से वो स्कैनिंग करते हैं, किस किस कौन कौन से मानदंड उन्होंने अपनाए हैं जिन मानदंडों पर आपकी कॉपियाँ खारिज हो सकती है, आपका ओएमआर सीट खारिज हो सकता है, आपका मूल्यांकन नहीं किया जाएगा। और जो आपने त्रुटियाँ की हैं, क्या भूल सुधार के लिए आयोग ने क्या कदम उठाए हैं, इस पर मेरी पूरी बातचीत थी। तो इस वीडियो में लगातार बने रहिए, मैं आपको सब कुछ बताऊंगा। मित्रों, एक और ख़ास सूचना है कि मुझे आप अनअकैडमी के लर्निंग एप्लीकेशन के माध्यम से भी फॉलो कर सकते हैं। गूगल प्ले स्टोर से जाके डाउनलोड करिए अनअकैडमी लर्निंग ऐप और वहाँ पर सर्च करिए ambrish shukla. ये सबसे बड़े प्रश्न हैं जो प्रमुख प्रश्न उभर कर आ रहे थे। सारे प्रश्नों का प्रतिनिधित्व करने में गया था आयोग। सबसे पहला प्रश्न ये था कि नाम लिखने में त्रुटि आ, हुई है या नाम ही नहीं लिखा है। बहुत सारे लोगों ने नाम नहीं लिखा है अपना या नाम लिखने में स्पेलिंग मिस्टेक हुई है। पहला प्रश्न रोल नंबर। पहला प्रश्न ये था कि रोल नंबर, बहुत सारे लोगों ने रोल नंबर ही अपना गलत लिख दिया है। ऊपर जो डिजिट में लिखना था पेन से, वो डिजिट में रोल नंबर गलत लिखा गया है, या तो फिर नीचे जो भरना था, गोला भरना था, उसमें गलती हुई है। रोल नंबर ऊपर तो सही लिखा है लेकिन गोला भरने में गलती हुई है। और कुछ लोगों ने गोला भरने में ठीक ठाक कोई दिक्कत नहीं की, लेकिन ऊपर कटिंग हो गई है। दूसरे ये है कि फिर रजिस्ट्रेशन नंबर कई लोगों का गलत हो गया है। रजिस्ट्रेशन नंबर में गोला भरने में दिक्कत हुई या तो रजिस्ट्रेशन नंबर ऊपर गलत लिख दिया गया है। कुछ लोगों ने रोल नंबर ऊपर लिख दिया, रजिस्ट्रेशन नंबर नीचे लिख दिया है, तो इस तरह की भी दिक्कतें आई हैं। तीसरी दिक्कत थी कैटेगरी की दिक्कत। बहुत सारे छात्र ऐसे जिन्होंने अपनी कैटेगरी नहीं भरी है। जनरल ने अगर कैटेगरी नहीं भरी तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन S C, S T, O B C ने अगर अपनी कैटेगरी नहीं भरी है तो दिक्कत की बात है। स्वयं का सिग्नेचर, अगर आपने अपना सिग्नेचर नहीं किया है तब क्या हो सकता है। कक्ष निरीक्षक का अगर सिग्नेचर नहीं हुआ, इन्विजिलेटर का सिग्नेचर नहीं हुआ तब क्या हो सकता है। ब्लेड वाइटनर का प्रयोग, यदि आपने अपने ओएमआर सीट पर ब्लेड या वाइटनर का प्रयोग किया है तब क्या होगा। एक ही प्रश्न के लिए दो गोला, अगर आपने एक प्रश्न के लिए दो गोला लगा दिया है तो इस पर क्या किया जाएगा। कुछ प्रश्नों की संख्या, कुल प्रश्नों की संख्या जो हुई थी, आपने कुल कितने प्रश्न अटेम्प्ट किए हैं, मान लीजिए 150 किए तो एक सौ उनचास किसी ने लिख दिया है, किसी ने एक सौ पचास नहीं हल किया फिर भी 150 लिख दिया है, तो उस पर क्या इफेक्ट पड़ सकता है। उत्तर दिए गए प्रश्नों का गलत डाटा प्रस्तुत किया गया है। यदि बुकलेट सीरीज़ नहीं भरी, यदि आपने अपनी बुकलेट सीरीज़ नहीं भरी ए बी सी डी, तब क्या हो सकता है। भाषा का चयन गलत कर दिया गया है, अर्थात आपने लिया तो था अंग्रेजी लेकिन संस्कृत भर दिया, संस्कृत लिया था लेकिन अंग्रेजी भर दिया। बुकलेट नंबर नहीं दर्ज किया, यदि आपने अपना बुकलेट नंबर नहीं दर्ज किया है तब क्या हो सकता है, जो आपको बुकलेट मिलती है उस बुकलेट का नंबर ओएमआर पे दर्ज नहीं किया, सेंटर का नाम नहीं भरा, आपका सेंटर क्या था, कौन सा सेंटर था, किस डिस्ट्रिक्ट में था, उसका नंबर क्या था, ये आपने नहीं भरा, तब क्या हो सकता है। और इसी तरह के अन्य तथ्य अगर आपने गलती की है भरने में तो क्या हो सकता है। चलिए एक एक पर हम आपकी चर्चा आ, करते हैं और बताते हैं कि क्या हो सकता है। अगर आपने नाम लिखने में त्रुटि की है कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। रोल नंबर, रजिस्ट्रेशन नंबर दो में से एक आ, किसी का भी सही है। अगर आपने रोल नंबर सही लिख दिया है, रजिस्ट्रेशन नंबर सही लिख दिया है, तब भी कोई दिक्कत नहीं है। और मान लीजिए किसी ने रजिस्ट्रेशन नंबर, रोल नंबर लिखने में ऊपर सही लिखा है, गोला भरने में दिक्कत किया है, तब भी कोई दिक्कत नहीं है। कुल मिलाकर रोल नंबर, रजिस्ट्रेशन नंबर में दोनों में से एक सही होना चाहिए। स्वयं का सिग्नेचर अगर आपने नहीं किया तब भी कोई दिक्कत की बात नहीं। कक्ष निरीक्षक और स्वयं के सिग्नेचर में एक सिग्नेचर आवश्यक है। अगर कक्ष निरीक्षक का भी सिग्नेचर नहीं और स्वयं का भी सिग्नेचर नहीं तब दिक्कत हो सकती है। ब्लेड वाइटनर का प्रयोग आपने किया है तो कोई डरने की बात नहीं है। अगर वाइटनर का प्रयोग आपने जिन जिन प्रश्नों पर किया है या ब्लेड का प्रयोग जिन जिन प्रश्नों पर किया है उनका बस मूल्यांकन नहीं हो सकेगा। एक ही प्रश्न के लिए दो गोला अगर आपने भरा है तो ऐसे प्रश्न का मूल्यांकन नहीं हो पाएगा। कुल प्रश्नों की संख्या अगर आपने डाटा गलत लिख दिया उससे भी कोई दिक्कत नहीं है। आपने 150 प्रश्न किए लेकिन 140 ही लिखा है या 140 किया तो 150 लिख दिया, इससे भी कोई दिक्कत नहीं है। बुकलेट सीरीज़ नहीं भरी है तब भी कोई दिक्कत नहीं है। आ, होता क्या है कि जो डाटा आपके पास पहले से होता है, यहाँ से कोई एम आर ढड्ढर बना के दिया जाता है, जहाँ आपका कॉलेज में एग्ज़ाम था उसमें ऑलरेडी भरवाया जाता है कि आपकी बुकलेट सीरीज़ कौन सी है और कौन सी सीरीज़ आपको मिली हुई थी, नाम, रोल नंबर आप और आपका सिग्नेचर वहाँ होता है। तो वहाँ अगर आप सब कुछ ठीक ठाक भरा है, आपने अगर वहाँ बुकलेट सीरीज़ अपनी डाली है तब कोई दिक्कत नहीं, अगर दोनों जगह नहीं डाली है तब आपके साथ दिक्कत हो सकती है। भाषा का चयन गलत कर दिया है तो जिस भाषा का चयन करके आपने जो कॉपी में अपने ओएमआर में रंगा है वही आपका अंतिम माना जाएगा। बुकलेट नंबर नहीं दर्ज किया, यदि आपने बुकलेट नंबर नहीं दर्ज किया है तब थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है, बशर्ते अगर आपने अपना बुकलेट नंबर जो ढड्ढर कॉलेज की तरफ से भरवाया जाता है अगर उसमें भरा है तब भी कोई दिक्कत नहीं होगी। सेंटर का नाम नहीं भरा, अगर सेंटर का नाम नहीं भरा थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है, लेकिन बाकी सारी चीज़ें अगर आपकी ठीक है तब आपके मूल्यांकन को कोई रोक नहीं सकता है। तो मित्रों कुल मिला के बात ये संभल कर आती है, माननीय जो है महोदय जी ने कहा, अनिल चतुर्वेदी जी ने कहा कि भाई आ, पहली चीज़ ये कि हमारे यहाँ सुधरवाने का कोई भी अवसर नहीं दिया जाएगा। दूसरी चीज़ ये है कि हम मानवीय भूलों को नज़रअंदाज करते हुए ओएमआर चेक कर रहे हैं, जिससे आ, कोई भी छात्र इससे प्रभावित न होने पाए। इस सारी चीज़ों को हम ध्यान में रख रहे हैं। फिर भी जिसकी बुकलेट में बहुत सारी खामियां हैं उसके बुकलेट को हम रिजेक्ट कर देंगे और उसका मूल्यांकन नहीं हो सकेगा। फिर उसके बाद बारी थी ओएमआर जो रीडर होता है, ऑप्टिकल मार्क रीडर, उसको देखने की बारी। तो उसमें मैंने ये देखा कि वो एक कंप्यूटर से जुड़ा हुआ है और केवल उसमें रोल नंबर के साथ कमांड दिया रहता है, पहले से ही आपकी ओएमआर लगा दी जाती है और उसमें वो रीड करता हुआ निकालता हुआ चला जाता है। तो दो में से एक चीज़ अगर आपकी है, या तो रोल नंबर है तो रजिस्ट्रेशन नंबर, तो वो आपका रीड कर ले रहा है, तो बाकी जो कमांडिंग उसकी है उसी के अनुसार वो आपका मूल्यांकन कर रहा है। तो मित्रों, ये तो थी आपकी सूचना, इसलिए आपको तनिक भी परेशान नहीं होना, तनिक भी चिंता मग्न नहीं होना है। अर्थात आपकी कॉपी का मूल्यांकन होगा, आप सबको अच्छे नंबर मिलेंगे, जितने नंबर आपने किए थे उतने नंबर आपको मिलेंगे, बशर्ते कि जिन पर आपने गोला लगाया, दो गोला लगाया, आपने वाइटनर लगाया, ब्लेड लगाया, ऐसे प्रश्नों का उत्तर नहीं मिलेगा आपको, अर्थात उनका अंक आपको नहीं प्राप्त हो सकेगा। इसलिए जो लिखित परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, जो उसके इर्द गिर्द हैं, सौ प्रश्न पर हैं, एक सौ पाँच प्रश्न पर हैं या नब्बे प्रश्न पर हैं, नब्बे प्रश्न से ऊपर वाले या पचासी प्रश्न तक के जो भी जनरल कैंडिडेट हैं, उनके ओएमआर में अगर दिक्कत भी है तब भी उनको लिखित परीक्षा से UPTET की तैयारी करनी चाहिए। ओबीसी, एससी, एसटी के लिए भी यही बात लागू होती है, जो उनकी एवरेज मार्किंग है साठ परसेंट या पचपन परसेंट की, उससे अगर वो पाँच नंबर पीछे हैं तब भी उनको लिखित परीक्षा की तैयारी करनी चाहिए। इसी तरह के महत्वपूर्ण डाटा, महत्वपूर्ण वीडियो, news सुनते रहने के लिए आप मेरा चैनल Teachers Academy सब्सक्राइब कर सकते हैं, नोटिफिकेशन बेल का आइकन दबा सकते हैं और सबसे पहले मेरी वीडियो पा सकते हैं। पूरा वीडियो देखने के लिए तहे दिले आभार, बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।